कोरोना संक्रमण के कारण राज्य राज्य भर में सभी स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थान 11 अप्रैल तक के लिए बंद करा दिए गए हैं। सरकार के इस निर्णय के बाद अब राज्य के अलग अलग जिलों में इसका विरोध करने लगा है। आज राजधानी PATNA के डाक बंगला चौराहे पर स्कूल संचालकों ने स्कूल खोलने की मांग करते हुए विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही कहा कि अगर हमारी बात नहीं मानी जाती तो हम लोग जबरन स्कूल खोलेंगे। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए बिहार के सभी शिक्षण संस्थानों को 11 अप्रैल तक के लिए बंद कर दिया गया है। इसके विरोध में SHEIKHPURA में प्राइवेट स्कूल और चिल्ड्रन वेलफेयर एसोसिएशन के ने सड़क पर उतरकर सड़क के सरकार के प्रति विरोध प्रदर्शन किया। वहीं उन्होंने कोचिंग संस्थान पूर्ण रूप से सुचारू करने की मांग की। उन्होंने कहा कि प्राइवेट कोचिंग संस्थान चलाने वाले लोगों का हाल काफी दयनीय हो गया, सरकार को इस ओर ध्यान देने की जरूरत है।
जिस तरह से हमारे बिहार में सारे काम धंधे चल रहे हैं, हम लोग के प्राइवेट स्कूल का मात्र यही एक आर्थिक जरिया का साधन है जिससे हम बच्चों को पढ़ाएँ। हमें सिर्फ सरकार यह इजाज़त दे कि बच्चों को पढ़ाया जाए और स्कूल खोलने की अनुमति मिले, अन्यथा हम लोग आर्थिक रूप से बिल्कुल बेबस हैं। न इसके बाद हम लोग आगे भी प्लान बनाएंगे, या तो धरना पर करें या फिर हम लोग इसके लिए।
कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर RANCHI में उपायुक्त और एसएसपी के नेतृत्व में मास्क चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान बिना मास्क के सड़क पर चल रहे लोगों का चालान काटा गया। बता दें कि एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने खुद RANCHI की सड़कों पर निकलकर इसकी मॉनिटरिंग की। साथ ही पुलिस ने अल्ट्रासाउंड कर कोरोना को लेकर लोगों को जागरूक भी किया।